नमस्कार परदा दिमित्रो स्वागाच छे आपनू आधना लेक्चर मा तो आपड़ो बनी सके क्या प्राचिन हितियास नो छेलो लेक्चर होई पची त्यां थे आपड़े आगड़ मद्धिकाले हितियास सरू करवा जानाची आनो एक मेगा लेक्चर हुँ बनाईने मुक्क कई गुफाओ क्या आवेल छे ति फरीत एकवर जोईले के यूपी मा आपड़े छे ति बाराबर नी गुफा आवेल छे ओड़ी सामा उदैगीर आने खंडगीर नी गुफाओ करणाटक मा बादामी गुफाओ प्रदेश मा जोईत भीम बेटका आने भागनी गुफाओ छे तियारबाद महाराष्ट मा कनहेरी एलिफंटा पित्तल खोरा भाजा गुफा आवेल छे काल्ले गुफा इलोरा गुफा अजन्ता एलिफंटा बेटसा आगुफाओ आवेल छे तियारबाद गुजरात मा खाप्रा कोडिया गुफा खंबाली डा जुनागड मा गुफाचे कडिया डूंगर नीजी गुफाचे ते पन गुजरात मा आवेल छे तो आवे रिते कई गुफाओ छे हवे तियां थी आगडवदी है तो तेमा चे ओरी सानों कलिंग गंगे वंस आगड़ आपड़े चार जिरला वंस जोई गया प्राचीन काड़ मा राज जे कलिंग न नामे उड़कातू हतु मोर्य सासक राजा असोके कलिंग पर आक्रमन कर्यों हतु तो ते समय गाड़ा दरमयान आपड़े जोई गया के जे महानेवा सासक असोक हता तेमणे कलिंग पर युद्ध कर्योंने कलिंग न युद्ध किवाई क्याखो तेमने वर्तन परि वर्तन कर्वामा महत्वन पूरवार साबित थे युँ अतो तो आ वंस विशे गंगे वंस जे कलिंग नो हतो तेना विशे अभ्यास करवाना चे तो असोक विशे पणा यहां उल्लेक छे ओरिस्सामा मुख्यते त्रण वंसो पूर्विये गंग वंस गजपती वंस ने भोई वंस से सासन करियो हतो तो आ बदा कन्प्यूजिंग पोईन चे एक तो चोथो वंस ने चोथा माई पाशा त्रण वंस इल्ले राजपु आके वैं दक्सियन भाहतनों इथियास एमा आज बदी दखलिपो रेती हुए चे इसुनि 15 सदी मा दक्सियन तता मद्य कलींग मा जधा जधा जदा वंस नो सासन हतो ते पेला गंग वंस तरीके उत्तरकलिंगना गंग लोगो इन्य कलींग कब जे करिये हतो आ गंग लोगो प्राचिन समयती जानीता मैसूर्न ना गंग व गंगे जे कलिंग ने सासक होता ति तेमने नामने पाचर लगारता सामाने येते जुवा मड़े छे त्री कलिंग अधि पतीनी उपाधी ध tarat klaadi आ गंग वन से कलिंग पर 400 वणशुदी सासन करिञे होतो 400 वर्षुदी कलिंग पर आ 번째 सासन ने खतो आ प्रदेश पर विजा गंघ्वंवन्षनु सासन स्थापाईू, जिनी स्थापना अनन्त वर्मने करी हती। अने ओरिशा पती अत्वा उतकलाधी-पती नी उपादी दहरन करी हती। तो आ ओरिशा पती और उतकलाधी-पती उपादी कया राजा द्वारा ध depends on the world of realism. त्यम ने पूरीनु जगन्नातनु मंदीर बंदाविये हतु तुट और विष्टार गंगाथी गोधावरी सुधी विष्टरेलeker उस विषण 1150 सुधी तेमने सासन कर्यू हतु आगड जो ये तो तेमने ओडिसाने संगटी तता सक्तिसाडी बनावी हतो तता पूरी नुँ जगनाजी नुँ मंदीर उप्रा भूनेस्वर्मा लिंग राज मंदीर नुपन तेमने निर्मा करावी हतु आगड चे नरसी वर्मन प्रथम नरसी वर्मन प्रथम में राजा भिम देव पूरी नजी कोणा आकनो सूर्य मंदीर बन्दावी हतु तो कोणा आकनो सूर्य मंदीर कोणे बन्दावी नरसी वर्मन प्रथम तेना समय मा मुश्लिम सासको ये आक्रमन कर्या हता आ मंदिर जे छे बलेक प्पेगोड आईरले काड़ा पत्थर माथी बनावेल हुआ नका reproduce तेने बलेक प्पेगोडा एरले काड़ो मंदीर पन क्या मा आवे छे रत मंदीर पेगोड़ा एटले रत मंदीर तो काड़ो रत मंदीर तरीके रत मंदीर ने ओड़कामा आवेची कोणा रखनों चे नर्सी वर्मन प्रत्थम द्वारा बना आवेल हत्तु त्यारबास सूरीवंसी गजपतियो जो येतो पूर्ययगंग सासको ना समयमा कपिलेंदर गजपतियो आवंससनी स्थापना करी हत्या तेमने ओरिशा पर एक सदी करतापन वधारे सासन करी हत्यु ओरिसानो प्रख्या सासक प्रता प्रुद्र दिव छिल्लू माहन सासक हतो ते विजय नगर राज्यना कृष्ण दिवरायनों समकालीन हतो तेमल तेमना समयमा वेश्णाव धर्मनों विकास्थाहिल जोवा मडे छे गजपती वंशना सासनकार ने ओडिसाना इतियासना उत्कष्ण नुद्धकर्ष्ण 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 जो हुआनू मानता हुथा, काल् Ahmad нез ॡ दा्ष्मी सदी मा शत्ता पर आझ्यीँ हाता, आ समाइ मा यादाव वंस्दा बे र्आज्य्यू अलतमाल न स्तित्त्व ծानता acoustic, न वच द्वार समुधर केbt, प्रथम सासक भिल्लम पहलो हतो त्यार बाद आगर जोए यादव राष्ट कुटो और पस्चीमी चालुक्कियों ना सामन्तो तरिकी काम करता हता कल्याणी ना चालुक्कि राजवी सोमेश्वर चोथाने हरावी यादव भिल्लम नौमाई स्वतंत्र सत्तानी स्थापना करी हती त्यार बाद आगर जोए जैत्रपाल अत्वा जैतुंगी इस्विशन अग्यार्श तानु थी बार्षो हवे आपड़े धिमे धिमे प्रुथ्वी राजवी चोहन वन सतो राजपु दियुक ते तर प्रयान करी रहाशे तो जैत्रपाले दक्सिर्मा काक्तियो गंगो अने चोलो उत्तरमा परमार्थ तता चालुक्यो साथे युद्ध करी विजयो मेडव्य हता त्यार बाद आगर चे शिंगण इस विशन बार्षो थी बार्षो सुन्ताली शिंगण जैत्रपालनों पूत्र हतो ते ओ यादववंस ना सौथी सक्ति साड़ी साशक हता तो यादव वन्स ना सौथी सक्ती साड़ी सासक कोण हता तो सिंधव ये कोण हता जैत्रपाल ना पुत्र हता तेमना सासनकार्मा यादव सामराज्य सरोच कक्साय पोहतो तो आये केवा महानिवा राजया कई सका यादव वन्स ना कारण के तेमना समय गाला दर में यादव व पिसार साम्राज्जेनु निर्मान करी कावेरी सुधीनु दक्सिन भारत विंध्याचल परवतनी गीरी माडा तदा उत्तर नो केटलोक प्रदेशनु समावेश पोताना साम्राज्जेमा कर्यो हतों। तेमने पोताना सासनकार दर में 84 जिटला किलाओ बंधाव्या हता। तो आ वाद थै यादव विशे। त्यार बाद आगड जोईए। तो सिंगणे के विजेता राजवी उप्रांद विद्वा नोनो असरै दाता हतो तेमना दर्बार में राज कवी सारंग धर हता। तो आमना दर्बार में थै जिग्या सिंगणना जिमने संगीत रतना करनी रतना करी चे। तो सारंगदर सहपर्ति सारंगदर ने सहपर्ति संगीत रतना करी विदे तमी याद राकी सको चों। तेमने भासकराचारिय लखेला सिध्धांत सिरोमनी तेथा जियती संबंदी ग्रंतोना अध्यन माटे एक केंद्रनी स्थापनापन करी हती। त्यारबाद आगडची कृष्ण कनर के कनहर इस विशन बार्षो सुन्तालिस्ती बार्षो साहिटना समय गाड़ा दर्म्यान आ राजा थाई गया। तो सिंगणनों अउसान थता तेमना पोत्र तेम जैतंगी राजानों पोत्र कृष्ण गादिये आविय। राजा कृष्ण ना समय जलहने सुक्ती मुक्तावली अने अमला नंदे वेदांद कलपत्रु नामना ग्रण्थो नी रचना करी हती। कृष्ण कनर के कनहर पची महादेव रामचंद्र रामदेव जेवा सासको थया। आगर जोए रामचंद्र रामदेव बार्षो सित्तेर्थी तेर्षो अग्या। कृष्ण पची तेमनों भाई महादेव गादिये आवियो। तेमाज महादेव ना मृत्तिबात कृष्ण नों पुत्र रामचंद्र गादिये आवियो। तेवो आवंस ना अंतिम स्वतंत्र सासक हता। तेमना समय मा यादव सामराज्य पर अलाव दिन खिलजी ये चड़ाई करी राम चंद्र ने दिल्लही मा केद कर्या। तेर बाद मलेक काफोना आकरमन बाद देवगीरी नो समाविस दिल्ली सल्तनत अंतरगत करवामा आवियो अनि तेनू नाम दोलता बाद राकवामा आवियो। आगर चे काक्तिय वन्स एम ना विशे कैं बव छे नैं, फुष्णा आने कावेरी नदियो वच्चे ना प्रद्यसमा काक्तिय वन्स नू राज्य आतु जेनिराल दानी वारंगल हती। हावे, चोल चेर पांडिया त्रण राज्यो विशे आपणे अभ्यास करवाना जी घणा महत्वना छे। तो तेमा सव प्रतम जोए चोल वन्स असोक ना तेरमा सिलालेक मा त्रण मुख्य राज्यो चोल चेर पांडियनो उल्लेक जुआ मडे छे। तो तेमा आपणे जोईए। तेमा आपणे 6 चेने जे चोल राज्यो ना प्रतम एतियासिक साशक गणाई छे। तो चोल राज्येना प्रतम एतियासिक सासक तरेके कोनी गर्णा थाई चे तो इलन चेत चेनी नी तांजोर त्री चिन्ना पल्ली अने पुदु कोट्टै जिया आवेल छे त्यां मध्यकाड माँ चोल मंडणनु राज्ये हतु चोल वन्सनी राजधानी तांजोर उरेवूर हती तो चोल वन्सनी राजधानी कई हती तांजोर जेने उरेवूर पन केवाई छे चोल नू प्रतिक वाग हतो आवस्न राजवय सिक्कामा आगन नी बाजवय वाग नी चबी औने पाछन नी बाजवय हाथी नी चबी वाळा चोर शिक्का बहर पाड़े हता तेवो शर्वातना समय मा काची पुरमना पल्लोवोना सामन हता हवे अहाँची दक्सिन भारतना प्रमुख राज्यो चोल चेर पांड्य तो चोल राज्य हतो ते पेन्नार नदी अने कावेरी नदी नी वच्चे आवेल चे ते तमारे याद राखू त्यार बाद पांडे चे निया बाजु चेर चे मुझरीस, कन्या कुमारी तो आब दक्सिन भारतना मुख्य त्राण राज्य वन्स आपड़े कैसा के चे चोल चेर पांड्य चोल चेर अने पांड्य तेमा जो ये विजयालाई इसवीशन आट्सो पचास्ति आट्सो एक्को तेर येमनों समय गाड़ो लगभग एक्विस तो नौमी सदिना मध्यमा विजयालाई इसवीशन आट्सो पचास्ति आट्सो एक्को तेर द्वारा चोल सामराज्य नी पुनह स्थापना करवामा आवी। विजयालाई पांडियो नी सत्ता निर्बर पड़ता तांजोर राज्य पर अधिकार जमावी लिदो अनि त्यां दुर्गा देविना मंदीर नसुम्ब सुधीनी देविनु निर्मान करवामा वास्तुकार कुंजर मल्लम राज-राज पेरु थच्चन हता। आगर जोई करिकलन चोल राजाओमा नोदपातर छे तेने कावेरी नदीना पाणिनु असर कारक दिते उप्योग करीने जंगलनी जमिनने खेती हेटर लाववा अनि सिंचाईनी सुविधाव विक्सा वानोस्रे आपपामा आवे छे। पल्लव अनि पांडियोनी स्थिती नबडी पड़ता आधित्य अनि परांतक जिवा उत्तर आधिकारी होए दक्सिन बारतना मोटा भाग पर अधिकार जमाविली दू असामराज्येमा सौथी सम्रुद्ध राजाओमा राज-राज प्रत्थम राजेंद्र प्रत्थम नोँ समावे ठाई छें हवे आगड जोई अरी मोली वर्मन राज-राज प्रत्थम जिकेवाई इस्वी सन इमनो समय गाडों छे 985 सिती एक हजार ने चौद चोल सामराज्येना वास्तविक संस्थापक परांतक राजाना पुत्र ओरी मोली वर्मन ने मानवामा आवे छें तो वास्तविक संस्थापक तरिके जे चोल राज्येना परांतक राजा हता तेमना पुत्र कुण हता ओरी मोली वर्मन तेने राज राज प्रथम नी उपादी धारन करी तेने तंजावुर्णा ब्रुहदेश्वर मंदीर नूँ एटले के राज राज राजेश्वर मंदीर निर्मान कराविव जी भारत नूँ सवती उच्चु मंदीर मानवामा आवे छे लक्ष दीप अनि माल्दीव उपर विजय मेडवी नौका सेनानु गठन करियो हतु ते सीव ना अनन्य भक्त हता त्यारवाद आगड़ छे राजेंद्र प्रथम इस्विशन एक हजार चौँध थी एक हजार चुम्मालेश चोल वंस ना राज राज प्रथम पची राजेंद्र प्रथम नामना महान सासक थेग्या जो दक्षिन ना नेपोलियन तरिके उडख्वामा आवे छे एललेक दक्षिन ना नेपोलियन तरिके कोने उडख्वामा आवे छे तो राजेंद्र प्रथमने उडख्वामा आवे छे तेवो महम्मद गजनुईना समकालेन हता तेवो शिक्षनना महान आसराइधा ता हुवा थी पंडिच चोल नाम थी पन जानेता छे तो पंडिच चोलना नामे कोणने ओड़कामाले चे तो राजेंद्र प्रत्थमने तेमने मुडी कोंडा चोल एले चोलनो राजा कदर्म कोंड एले कदर्म ना प्रदेश नो विजेता जिवा विरुदो पन धारन करिया हता तेमने बंगाणना पाल वंस ना सासक महीपाल ने पराजित करी गंगेई कोंड चोलम नी उपादी धारन करी हती तो एक महान राजा एवु कैसे काई राजेंदर प्रत्थम ने इस विशन एक हजार चौद स्ती चुम्माली से लगबग तीस वर्स समय गाडो तेमनों छे कावेरी नदी पर राजदानी वसावी अन्य तेनु नाम गंगेई कोंड चोल पूरम गंगा राज्यना चोल विजेतानु नगर राखियो आगड जोईए राजद्र प्रत्थमें पिता साथे पस्चिम चालो के पर हुमलो करवामा भाग लिदो परिणामे चोल सामराज्यनी सीवी मा तुंग भदरा नदी सुदी फिलाई तेमने गंगेई कोंड चोल पूरम मंदिर बंदावि जे तेमना उत्तर भारत पर ना विजेयो ने अंकित करे छे राज राज प्रत्म अंье राज़ेंद्र प्रत्मे घणा स्थडो पर सियू अन्य विश्ण ना मंदिरो बनावी ने पोता नी विजय नी स्मुतियो खंडारी हतीו तेयार बाद राज राज बीजो, राजादी राज बीजो, कुलोतुंग बीजो, राजेंद्र त्रीजो अनि राज राज त्रीजो जिवा सासको थाई गया चोल सासकों म सव प्रतम उत्तम चोले सुनाना सिक्का बहर पड़े हाता થો ઉતર્તમ ચોલી ખોલી જોલ વંસ્નો અંતિમ આની મહતો પૂતુંં પ્રથમ હોતો તેમણે ચોલ અની પૂરી पुक्यों ने भीगा करया हाता है हावी जो ये कोल सा सकत्लारी वहिवर्टी वेवस्त्ता थो y twa тебя केंद्र स्थानी है तो राजा नव्त्राधी कारी युराज केंद्र के तेनी राज्य तेरबाद सुप्पामा आवतु हतु। तेरबाद चोल वहिवट तंत्रमा राजाओने पेरुमन अथ्वा पेरुमगन उल्गुडियो पेरुमल उल्गुडिया नैना जिवा भीरुदो अप्पामा अव्याहता। थोड़ा समय बाद तेवोई चक्रवर्ती अनि त्रिभुवन चक्रवर्ती जिवा भीरुदो धारन कर्या हता। राजाओ वहिवट सहाय माटे अधिकारियोंनी नियुक्ति कर्वामा आवती। चोल वहिवट नी विशेष्ता तेनी स्थानिक सो राज्यानी संस्ताव हती। चोल राजाओ वहिव राज्याना रक्सल माटे गसदल, पाईदल, हैदल, जिवा त्रण लसकरी विभागो अपनावे हता। आ उप्रान तेमनी पासे मजबुत नवका सन्यपन हतो। चोल राजाओ वहिव राजाओ वहिव राजाओ दोहरा भेट पन् आमा आवती हती। त्यार बाद आगर जोईए प्रान ती वहिवट तन्त तो चोल राजाओ द्वारा सारा वहिवटी संचालक माटे मंडलम एले प्रान बनावामा आवता हता। मंडलमना उपी भागो वल नाडू नाडू ग्राम तरीके ओडखाता। मंडलमना वडा तरीके अधिकारीनी निवक्तित हती हती। तेम तेनो वड़ो राजाने ज्वाब दर रही कारे करतो हतो। खेडू तोनी जे वस्ती हती तेनी उरके मां आवती हती। जे सिंचाई रूपी खेती नी साथे सम्रुद्ध तहे हती आरिते गामडावना समुवने नाडू कैवामा आवतु हतु ग्राम परिशद अने नाडू नियाई करवानू अने कर वसलवानू काम करता हता तो आमाद थोड़क जोई लेए मंगलमना उपी भागो कया कया था वलनाड था नाडू अने ग्राम संचालन माठी मंडलम एटले प्राहत बनावमा आवतु हतु खेडू तो ने उर केवमा आवतु अने गामडावना जी समुव होई तेने नाडू तरिके उड़कवामा आवतु हतु जमिन मापणी ना विविद एकमो जेम के कूली, मा, वेली, पट्टी, पडगाम वगेरे हता उर इले गाम स्तरे उरर इले ग्राम सपा इले कर एकत्रीत करवा अने सरकार ने मोकलवा माटे ज्वाबदार हता तेमाज नाडू स्तरे नाटर कर एकत्रीत करवा माटे जवाबदर हता राज्यना दरेक मंडलममा लोकोनी एक सबा हती तथा दरेक नाडूमा नाटर नामनी सबा हती आ सबा स्थानिक लोकोनी बनावेली हती आगर जोईगी समरुद्ध खेडूतोंनू चोल सरकार नी देखरेक माँ नाडूना कार्यों माँ खास नियंतरन हतु ये माथी गणा समरुद्ध जमीन मालिकोने चोल राजाओना सन्मान मा मुर्वेद वेलन एले त्रन राजाओने पोतानी सेवाओ आप्पा वाड़ा खेडूतों अरई यार एले प्रधान जेवी उपादियों आपी और चोल सरकार मा महत्वपून राज के पदो सोप्य हता तो आवा मुर्वेद वेलन कोने के वाई के त्रन राजाओने पोतानी सेवाओ आप्पा वाड़ा खेडूतों होई तेमने मुर्वेद वेलन के वाई अने अरई यार एटले जे प्रधान होई तेवी तेमने उपादियो एटले जे खेडू तो हता मोटा खेडू तो तेमने पण आलोखो तेवाई क्या राजाओ सन्मान आपका हता पोधाना मंत्री गर्मा अर्थिक जीवन जोई तो चोल सामराज्य मा अर्थिक जीवन न मुख्यादार खेती हतो राज्यानी आवक नो मुख्य साधन जमिन महिसुल एटले भूमी कर हतो जाबड़े आगर तो जोई आगर जोई गया या लखेल नहीं केटला भागना हतो पर आगर एक सिस्टमावस भ बंदरो नाकापर ना वेराओ एलेक्ट्रोल्टेक्स खनीज वेरो वगेरे तेमनी आवक ना मुख्य साधन नो हत्ता आवप्रांद मकान उपर छापरू नाके तो तेना माटे पन कर लेता खजूर के ताड़ ना व्रूक्स पर चड़वा माटे पन आलोको कर लेता पारिव संपतिनो उत्तराधी कारी बनवा माटे नो कर जिवा करो नो उल्लेक जॉआ मडे जेलेके घणा बदा करो छी मकान पर छापरू होई वल गटे कोई दुलिक्स पिरा correlation रूक्स पर छेंद खजूर पर चड़ए तो तेना माटे कर कोई उत्तराधी कारी घुषित करे तो तेन परेक करतो आविरिते गहना बता कर हता एक सेस्टमावस बागना आंतरीक अनि बाहे वेपार पन जोवा मड़े छे वेपार बे महाजन जिवा जुथ द्वारा करवामा आवतो हतो अंजु वन्नत्तर अनि मनि ग्रामत्तर चोल सामराज्यमा अगनी एसिया रोम अनि यूरोप देशो साथे व्यापारिक संबंदो हता व्यापार माटि मदूराई कोची तिरुवननत पूरम एले त्रिवेंद्रम तंजावूर तांजोर जिवा बंदरोन उप्योग ठतो हतो अ बंदरो माथी अत्तर तेजाना सुत्राव कापड काच हाथी धात अन्य धातोनी आयात नि आयी हता आ काडमा मंदिरो धार्मिक प्रवत्तियोंनु मुख्य केंद्र गणाता हता तो आ किवाई के चोलवांसना सासको मुख्यत्वे सयो धर्म साथे संग्रायल हता तेमने सिवने बे स्वरूप मा रजू करिया हता सिवने प्रतिकात्मक स्वरूप एले लिंगोत भाव और नटराजनी मूर्ति मानव सरूप मा एमने दर्सावी हती जे नटराज नुरूत्तिय करे चे सिव भगवान एमने नटराज क्याम आवया छे तो तेमने मूर्ति आपनने जुवा मड़े चे तेमने धर्मने प्रोस्थान आप्पा माटे जमीनो भेट मा आपी राजराज प्रत्थमनी फ्यसको पेंडिंग मा तेमना पत्नी साथे ब्रुदेश्वर मंदिर मा सिवनी पुजा करता दर्सावामा आवेल छे भगवान सिवना कार्योंनी प्रसंसामा स्त्रोतों स्यव्यू संतों अने भजनों नैनारों द्वारा रच्वामा आवेहता जेने नामबी या दर नामबी ए एकी कुरूत कर्यू हतु जे थिरु मूराई तरीके ओडखाई छे तो आप भजनोंनी बदा जे एकत्रित कर्वामा आवे अत्यमने कया नामे ओडखाम आवे छे तो थिरु मूराई नामे त्यार बाद आगर जोई आपड़े तो स्थापत्यों मा चोर काडमा ततकालिंग द्रवीड स्थापत्य सैलीनों विकास थयो आ समयमा स्री निवास न अन्ने गोपूरम धरावत मंदिरों ना निर्मानी सर्वात आ समय गड़ैं दर्म्यान थयती तांजोर खाती राजराज प्रथमे बनावेल ब्रुह देश्वर मंदिल चूर स्थापत्य कड़ानू उत्तम नमुनू छे चोल वन्स नी कासानी प्रतिमाव वीश्वनी 37 रेष्ट प्रतिमाव तरीके गणाई छे तो एक महान वन्स तरीके आपड़ै चोल वन्स ने गणी सके छे त्यारबाज जोएतो अग्यारमी 12 सदीनी तामबानी के कासाना सिल्पोमा खास करेने नटराज नी धात्तु प्रतिमाव प्रथलित बनी जेमा चित्तुर वर्तमान अंध्र प्रदेस माथी मडेल नतराज नूत्त्य करता सियुनी प्रतिमा मुक्के छे जी भारतिय आमनों छे आ नटराज नी मुर्ति आना विशे आपड़े सांस्कुतिक वार्तिमा विशेश ते अभ्यास करीशु प्रन चोल सासको आ मुर्तियोंनों केवा एके निर्मान करता हाता कासाने अन्ने तामबानी मुर्तियों आमना समयमा खासेवी प्रख्यात थे यहती चोल सामराज्येमा भीत चीतरोंनों पण विशेश महत्मा जोवा मड़े छे जेमा तिरू मैयम अने ममुंदर नी गुफाओ काचिना कैलास नात अने वैकुन पेरो मलमना मंदिरों मुख्ये छे तमिल साहित्येमा शेव अने वेश्णव संप्रधायना भक्ती काव्योंनों विशेश संगरह जोवा मड़े छे आ कारमा संस्कुरू साहित्यमा परांतक प्रत्थमना समयमा पेंकट माधवे रुगवेद पर भास्य थता राजराज बिजाना समयमा कैसो स्वामी नामना विद्वाने नाना धोर्नाव संख्येप नामे कोष्णू सर्जन करियू हतु त्यारबाद आगर जोई चोल सासन अंत चोल वन्स नवमी सदी थी तेरमी सदी सुधी दक्षिन भारतमा सर्वच्च तो त्यारबाद स्थानिक वड़ावन महतो वधवाला आगियू इस विशन 1264 मा पांडे सासको जटावर्मन सुन्दर पांडे वन्स एले पांडे पेलाए चोल नी राजधानी गांगाई कोन पर हुमलो करी हरावियू इस विशन 1264 मा पांडे सासको ए राजियंद्र चोल त्रिजानी हराविने पांडे वन्स नी स्थापना करीू तो चोल वन्स ए महान वन्स नो अंत थाई छे बार्षोर ने अग्णियाई सीमा त्यार बाद आगर जी दक्सिन भारत नो पांडे वन्स नी स्थापना आपनने थती जुआ मड़े छे त्यार बाद आगर जो ये पांडे वन्स मा तो तमील अबिलेको मुझा पांडे वन्स मदुराई अने तेना असपास ना विस्तार मा विस्तरेलो हतो तमील अबिलेको मा मदुराई नो उल्लेक मती राई तरीके थाईलो आपनने जुआ मड़े छे जे मधुराय हतु येनु तमिल लेखुमा अपनने मती राय तरीके येनु अथवा ये नामी उल्लेक थायल जुआ मड़े छे छट्टी सदी मा अंध सुदी मा पांडियो ए दक्सिन तमिल नाडो मा तेमनू वर्चस वे स्थापित कर्यू आ समय गाडानी घणी ताबानी प्लेटों मुझा पांडे सासकोई सातमी थी नौमी सदी सुदी मा राज कर्यो हतु तेनी माहिती आपनने त्यां थी मर्दी जुआ मड़े छे पांडे वन्स ना राजवियो ए पल्लव तथा गंग तेमा चोल कलिंग वगेरी जिवा राज्यों ने हरावी तेमना राज्यों विस्तार कर्यो हतु पांडे प्रदेश ने पंड़ै मंडलम अत्वा तेन मंडलम अन्ने पांड़ै नाडु कैवामा आवे छे तो जिवा पांडे क्यों वन्स अतु तेमनो जिवा प्रदेश अतु तेने आ नामे उड़क आमा उत्वातु पंड़ै मंडलम अत्वा तेन मंडलम जिवेग्गाई तथा तामी रप्नी नदियो द्वारा बंता विस्तार मा जुआ मड़े छे पांडे सासोकोने राजधानी मदूराई हती त्यो मदूराईने लोक प्रियरी ते कुडल कहता हता क्या नामे उड़क आता कुडल नामे कोने मदूराई जी तेमने राजधानी हती तेने पांडेननु प्रतिक तमारे याद राखानु छे माचली हती कडून कोने छट्टी सदिना अंत्मा काल भ्रस पासेती पांडियन प्रदेश फरी पाचो मेडवियो अरी केसरी मार वर्मन जे हता जे मने 624 ती 625 तेरमा पांडे सामराजनों प्रथम मजबुत सासक हतो पांडे जे वन सतू तेनों सवथी मजबुत कोई सासक होई तो तेचे अरी केसरी मार वर्मन येमनों समाई गाड़ों लगबग 624 ती चुम्मों तेर सुधी आपने लईये तो पचास वर्ज सुधी नू गणी सकाई छे यो महेंद्र वर्मन प्रथम औने नर्सी वर्मन प्रथम ना समकालीन हत्ता त्यार वाद आगड जोई ये तो चोल वंस ना पतन चोल राजा अधी राजेंद्र ना मृत्ति बाद पची पांडे सामराज नी तेर मी सदिमा अग्रणी तमिल वंस बनने हत्तो ये जे चोल वंस अतु तेनो पतन थाई ग्यो त्यार वाद जो कोई किवाज कि तमिल जो वंसो हत्ता तेमा अग्रणी होई तो ये हत्तु पांडे वंच सद्याई वर्मन जटा वर्मन जेने किवाई चीते सुन्दर पांडियन इस विशन बार्शो एककावन ती बार्शो अर्शत ना समयमा पांडे सामराज्येना तेना सर्वोच चेस्तरले पोँचियु हतु त्यार बाद मार वर्मन कुल सेखरन महत्वाना सासक थे गया जेमने आसरे चालिस वर सुधी सासन करियु हतु तेमनु सामराज्ये उत्तरमा नेलोर थी धक्सिन मा लंका सुधी विस्तरेल आपनने जुआ मडे छे तेमना समयमा वेनिस ना मारकोपोलाई दक्सिन भारतनी मुलाकात आव्याहता मारकोपोलाई पांडे सामराज्ये ने विस्तरेल ना सौथी धनिक औने सौथी भव्य प्रांत तरीके बिर्दावियु छे तो केवाम आवे के सौथी धनिक औने भव्य प्रांत तरीके मारकोपोलाई कोने बिर्दावियु छे तो जेकेवाई के आ पांडे साख हता तेमना समयमा तेमने आ नामे बिर्दावियु छे तेरवाद अलाओ दिन खिलजी जिमना सुबा मलेक कापूर हता तेरवाद पांडे वन्सनु सासन तंत्र सांस्क्रूतिक औने व्यापरिक जीवन जोई तो पांडे सासन मा साही महेलों ने तिरू मली गाई कहता हता असासन मा वड़ा प्रदान उत्तर मंत्री तरीके उडखाता हता अन्ने साही सचिवालाई एलट्टू मंडलम तरीके उडखातू हतू पांडे सामराज्जे मा पूर्व किनारानू सौथी व्यस्त बंदर अन्ने सहिर कायल पट्टी नम एदले हाल जने थुतू खुडी नामी उडख्वाम आवेचे ते छे वेनिस ना प्रख्यात प्रवासी मार्को पोलवाई कायल बंदर नी बेवाद इस विशन बार्षू एट्ट्यासी अन्ने बार्षू तानू अब समय गाड़ा दरिमान एमने जे क्योए कायल बंदर जो हल थुतू कुडी क्योए छे तेनी मुलाकात लेदी हती कोने मार्को पोले जे क्याना प्रवासी हता वेनिस ना मोनो लेथिक मोटा कदना सुसोबीज तंबो मध्यय युगिन पांडे सैली नी विश्यस्ता छे पांडे सासको ये मिनाक्सी मंदिर नु बांदकाम करावी हतो तो आ याद राग जो मिनाक्सी मंदिर नु बांदकाम कोना द्वारा करावामा आवी हतो तो पांडे सासको द्वारा अने मंदिरों उपर गोपूरम अने विमान बावन्जानी अलग सैली पन तेमने विक्सावेल आपन जवा मड़े छे त्यार बाद आगर जोई तो ये छे चेरवन्ज आ समय तमिल्थी अलग थैला एक भाग पर चेरवन्जनु सासन हतु चेरवन्जनु बिजु नाम केरल अथ्वा मल्यालम तरीके पन वड़ा क्वामावे जिजिस्यार्टी मुझाग छे आयन चेरवन्जना प्रथम सासक हता अनि सेत्तु गवन चेर सासकों मा सर्वसेष्ट सासक हता अ थोड़ु कच्छी चेरवन्ज विजेटले थोड़ु ग्यादाग जो आयन जे हता चेरवन्जना प्रथम सासक अनि सेत्तु गवन ये चेर सासकों मा सर्वसेष्ट हता असोक ना सिला लेख मा चेर सासकोनों केरड पोत्र तरीके उल्लेख थैला पनने ज्वा मड़े छे तेमनी राजदानी तमिल लाड़ूनों वेंसियतु जेने करूर तरीके ओडख्वामा आवे छे त्यार बाज सांस्कूर्तिक परिस्तिती नी आपड़ी चर्चा करिया आगर तो गुप्त सामराज्य ना पतन बाज समगर भारतमा नवी सांस्कूर्तिक परिस्तितियो उद्भवी ये नाती भारतनी वर्तमान भासा कला अनि साहित्यनु उद्भव थयो आ समाई भारत मा अलग अलग विश्तार मा प्रादेशिक भासाव उद्भवी जिमा बंगाडी, उडिया, मराठी, असमी वगेरेनों समावेस थाईचे आ समाई मा संस्कुरुत भासानों महत्व ओचु थतु तता अन्य भासाव मा साहित्येनी रजना थाई यहमा तमील भासामा रचाईल कवी कदम नू रामायान अने कवी पंपा नू कन्नड साहित्ये अने महा भारत न तेलगू अनुवाद नू समावेस थाईचे तो किवाई के आजे दक्सिन भारत न राजवन सो हता ते गाड़ा दर्मेन संस्कुरुत भारत साथ धिमे धिमी नीचे आवा लागी अने आविली ते कन्नड जी भासा थी तेनू वर्चस्व धिमे धिमी वदवा लागी हत्यू त्यार बाद आ सिवाई संस्कुरुत भासामा कथा सरीत सागर राज तरंगिली अने गित गोविंदम जेवा महत्वना ग्रंथोनी रत्ना थे आसमाईमा मंदिर निर्माणनी नागर द्रवीट अने ब्येसर त्रणे सैडियोनू विकास थैला पणने जुआ मड़े छे त्यार बाद आगर जुए उत्तर भारत, गुजरात, मध्य प्रदेस अने ओडिसाना विस्तारोमा नागर सैलीनू प्रचलन हत्तु आ सैलीमा विशिष्ट सिकरो जुआ मड़े छे जेनू उत्तमुधान कुणाक नू सूर्य मंदिर अने भुनेस्वर नू लिंग राज जेमा गर्ब गुरुह, विमान, मंडप अने गोपुरम जेवी विसिष्ट रचनावो जुआ मड़े छे चोल राजाओना समयमा आ सैलीनू महत्तम विकास थयो जेमा राजराज चोले तंजाओर मा बनावेल भुरुदेस्वर मंदिर नू समावेस थाई छे तो बुरुदे बुरुदेस्वर मंदिर कोना द्वारा बनावा मावी छे यो पुछे तमने तो तेचे राजराज चोल द्वारा आपने वार्चामा ये जुवाना छे आगरुदे चोल कला कारो ये तांबा माथी बना अवेल भगवान सिवने नुरुत्य करता दर्शावती नटराजने जोईए तो तमिल साहित्य आने विदेसी प्रवासियोना वृतान पर्ति दक्सिन भाहतना प्राचिन नगरोनी माहिती मडे छे हवे इमा कया-कया नगर छे पुम पुहार, पुहार, कावेरी अने पुम पट्टी नम पुम पुहार, नगर दक्सिन भाहरतनु चोल वन्षनु एक प्राचिन धबक्त बंदर हतु किटलाग तमिल साहित्य जेवा के सिव पद्धिकारम, पतिति प्लाई, मणी मेखलाई मा आ बंदरना जट्पी व्यापार विकाषनु वणन छे सिल्पद्धिकारमना मुख्य पातरों कन्गी अनि कोवलन छे, कन्गी ना पिता मनाई गन आनि कोवलन ना पिता, मासु थु वनन ना नाम पर बंदरना विपार्योय मनाई गन अनि मासु थु वननन ना अंथि उडखामा आवे छे तो आ किवाई के प्रख्यात हता ते समय मा जे पन वेक्तियो तो तेमना नामप्रती आमने आज जे बहे बंदर चे मनाई गन अने मासुतु वनन आमना नामप्रती बनावेल छे तेर बद आगर जोए कि ग्रीस औने रोमना केटलाक वियापारियो पुम पुहर बंदरे आगया हता औने अमुक वियापारियो अही स्थाई थया हता जेती भासा संस्क्रूती औने समाज मा विवित्ता पन जोवा मडे चे विदेशी प्रवासियो स्थानिक लोको जोड़ी वाच्चित करता करवा माटे तमील भासा सिख्या हुआनू पन वर्णन मडियो छे इस्विशन पूर्वे बिजी सदी मा कदियालूर उरूती रंग गन्नार द्वारा लखायली पुस्तक पती ती प्लाई मा आ बंदरना आयात औने निकास नू वर्णन चे समुद्र मार्गे घुडा आयात करवा मा आवता हता मरी ने जमिन मार्गे आयात करवा मा आवती आवत जे मरी अपने मरचान उप्योग करेशी तेने जमिन मार्गे औने समुद्र मार्गे जेके वाई कि घुडाओनू आयात निकास करवामा आवतु हतु अबंदरो पर्थी तमिल नाडो ना वड़ा मलाई खातेती सोनू विदेशों मा निकास करवामा आवतु हतु पस्चिम घाट माती चंदन पूर्वे दर्या काटेती परवाडा दक्षिनी समुद्र माती मोती अने इलम जे हालनू सिलंका चे त्यां थी खात्दे सामगरी आयात करवामा आवती हत त्यार बाद आगर जोईत मदूराई मदूराई दक्षिन भारत नू प्राचिन्तम नगरोमानू एक्षि मदूराईने संगम वल्थी नगर तरीके ओड़कामा आवे छे मदूराई पर पांडे चोल अने कलाब्र राजाओय सासन करियू हतु ग्रीक इतिहासकार मेगेस्थ ये इंडिकामा अने चानके अर्थ सास्त्रमा मदूराई नी भव्यतानू वणन करेल चे जे किवाय के चंद्रगुप्त मोरियना समयमा आ गुडिक मेगेस्थनी जायोतु तेमने तेमना पुस्तक चे इंडिका इमा अने चानके जे चंद्रगुप्त मोरियना गुरु हता तेमना द्वारा आ जे बंदर छे तेनी च्वर्पचा करवामा आबेल छे। मदूरायमा तमिल भासामा उत्कर्स माटेना संगमो भराता हता। अहिल नामनु सुगंदियर लागडू थोड़ी बंदर ये थी मंगावमा आवता। हाथिये सरकी सके वाहता तेना पते आपड़े धारी सके कि आ समय गुप्तमार्ग होई सके छे। भारत ना दक्सेन पूर्व एसया सातेना संबंदो तो इस वीशन पूर्वे 15 सदी ती भारत और पूर्वे एसया वच्चेना संबंद नी सरुवात थै। हालनू जावाती समय नू सुवणण दिप तरिके उड़कातु हतु। प्राचेन बोद्ध साहित्यामा भारतियोंनी सुवण दिपनी आत्रावननू गणन जोआ मड़े छे। पूर्वे एसयान थाहिलेन वियत नाम और इंडियोनेसया जेवात देस माथी प्राचेन भारतियों वस्तों ना पूरावा अपनने प्राप्त थैचे। कौडिन नामना भारतियों ब्रामणी कमबोडियामा प्रथम वखत सासन स्थाप्योहतु। तथा इस्वी सन पांचमी सदिमा भारत अने पूर्वे एसया मा देसो वच्चे वियापारी संबंधु श्थापी थैया हात। त्यार बाद इस्वी सन आटमी सदि बाद भारतिये सासों को पूर्वे एसयामा सासन करता थैया inflam जो येटो आ समय भारत माथी इलाईची चंदन लागडा अने लविंग जेई वस्तों निकास थती हती भारत माथी ब्राम्माण अने बोध्ध धर्मना लोको पूर्व एस्या माई स्थाणां तरी थया अने तिया धर्मनो प्रसार कर्यू इसविशन आठमी सदीमा जावा सुमात्रा नियन्ने दक्षिन पूर्वी देशों मा सेलेंद्र वन्सनु सासन स्थपायू आ वन्सना स्थापको बोध्ध धर्म पार्ता हता जेमाती एक सासक नालंदाना बोध्ध मट तथा जावामा विस्व विक्ष्याद बोरोब दर्ना बोध्ध मंदिरों निर्मान कराव्यू हत्तु आ सासको पासे तेमनी विशिष्ट नाउसे ना हती। अपलोड करें अवे आपड़े नेक्स जे लेक्चर आवसे माती मध्ये कालें पजी आधोनिक एविडिते आगर सालू राकेस। तो मढ़े नवा लेक्चर मात त्यासुदी जुड़ाये लारो।